Swami Vivekananda जी जब Chicago पहुंचते हैं 30 जुलाई को, उसके बाद में उनको पता लगता है कि Parliament of Religions में उनका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएगा और उनके पास लेटर ऑफ रिकमेंडेशन भी नहीं था। तो कुछ क्षणों के लिए हताश हो जाते हैं, परंतु वे निश्चय करते हैं कि वे हार नहीं स्वीकार करेंगे। वे भले पार्लियामेंट रिलीजन में भाग न लेना, भाग लेने को न मिले, वे सनातन धर्म का प्रचार करेंगे और अमेरिका में यदि सक्सेस नहीं मिली तो फिर इंग्लैंड में ट्राई करेंगे और फिर वहाँ भी नहीं हुआ तो फिर भारत लौटेंगे। और इसी प्रकार से उन्होंने लेटर भी लिया आला संज्ञा पेरुमलादि को, टेलीग्राम भी दिया कि जल्दी से मुझे रुपया भिजवाओ कुछ, आ, और नहीं भिजवा सकते हो मुझे और कुछ समय यहाँ तक रहने के लिए, तो कम से कम वापस लौटने का रुपया भी भिजवाओ। ये सब मानो एक मोमेंटरी उनके उनका ये था, एक मोमेंटरी जिसको बोलते हैं, थोड़ी सी उनका मन आ, हताश या निर्वाशा हो गया। पर Swami Vivekananda तो Swami Vivekananda थे। फिर उन्होंने जड़ काट करके फिर उन्होंने कहा नहीं, जो भी होगा अंतिम क्षण तक हम लड़ाई करेंगे। तो इस प्रकार से स्वामी जी बाद में प्रार्थना करते हैं कि क्या अभी उपाय हो सकता है। इधर ठंड है, कपड़ा नए नए कपड़े के लिए भी सब पैसा नहीं है, इधर होटल का चार्ज देने का भी पैसा नहीं है, पैसा फंड एकदम से जल्दी से कम हो रहा है। फिर उन्होंने सुना कि Boston की तरफ में शायद कुछ कि वहाँ पर एक्सपेंडिचर कम होगा, और उसके बाद में उनको याद आया कि Boston में से ही वे जो मिस कैट सैनबॉर्न ने उनको वैनकूवर से Chicago जाते समय ट्रेन में उनसे मुलाकात हुई थी, तब कहा था, निमंत्रण दिया था। फिर कैट सैनबॉर्न के यहाँ जाते हैं और फिर वहाँ से ये दिव्य योजना के भाग के रूप में अचानक मुलाकात होती है प्रोफेसर जॉन हेनरी राइट से, और एक बहुत सुंदर परिचय पत्र देते हैं और साथ-साथ में जाने की टिकट भी देते हैं और साथ-साथ में रेलवे की टिकट भी देते हैं, साथ-साथ में एकोमोडेशन के लिए भी चेयरमैन को लिखते हैं और एड्रेस भी देते हैं। इस प्रकार से फिर वहाँ से Boston से बीच-बीच में कुछ जगह पर प्रवचन करते करते स्वामी जी फिर से Chicago आते हैं 9th September को। 13 अगस्त को गए थे Boston Chicago से, थर्टीएथ जुलाई को पहुँचे थे Chicago, थर्टीन्थ अगस्त को गए थे Boston, फिर से वापस नाइन्थ और सितंबर को पहुंच जाते हैं, क्योंकि 11 सितंबर से 11 सितंबर से धर्मसभा शुरू होने वाली थी।
अब 9 सितंबर को वहाँ जब पहुँचे Chicago स्टेशन पर, तो बीच में उनके साथ एक मुलाकात हो गई एक व्यापारी से। तो व्यापारी को उन्होंने पूछा कि इस प्रकार से मुझे ये Parliament of Religions की जो जिन पर ये रिकमेंडेशन लेटर लिखा, ये एड्रेस दिया है मुझे, वहाँ जाना है। Parliament Religion कमेटी का वह ऑफिस का एड्रेस है, जहाँ से मुझे सब कुछ मिलेगा, मेरा रजिस्ट्रेशन भी होगा और मुझे एकोमोडेशन भी मिलेगा। तो उसने कहा हाँ मैं तो जगह को जानता हूँ, मैं आपको पहुँचा दूँगा। और जब ट्रेन पहुँची Chicago, वो आदमी हड़बड़ी में कहाँ गायब हो गया, कैसे जल्दी जल्दी चला गया, शायद भूल गया कि मैंने इस प्रकार से स्वामी जी को कहा था कि मैं आपको मार्गदर्शन करूँगा, भगा। फिर बाद में स्वामी जी कहे क्या करें, बाद में देखा अरे जो एड्रेस जिसमें लिखा था, प्रोफेसर राइट ने जो एड्रेस लिखा था वो कागज़ भी ले गया है, अब क्या करें, कागज़ भी नहीं है, एड्रेस भी नहीं है। तो फिर वहाँ पर कुछ लोगों को पहुँच पूछा कि भाई पार्लियामेंट रिलीजन कमेटी है उसका एड्रेस वगैरह बताइए। पार्लियामेंट रिलीजन कमेटी का वो एड्रेस वहाँ कौन बताएगा स्टेशन में। अब वो ऐसा एरिया था जहाँ पर कि लोग जर्मन ज़्यादा समझते थे, इंग्लिश नहीं समझते थे, और स्वामी जी जर्मन जानते नहीं थे। ये भी कम्युनिकेशन गैप हुआ। तो किसी ने कुछ रास्ता बताया तो पता नहीं वो क्या समझा क्या नहीं, उस रास्ते से बहुत देर तक पैदल चल करके गए, कुछ मिला नहीं तो वापस railway station पर आए। अभी क्या करें, तब तक में संध्या हो गई थी, बहुत ठंड लग रही थी, क्या करें अभी ये ठंड में कहाँ कहाँ घूमे बाहर। तो उसी समय railway station में एक बॉक्स कार थी, जिसको हम कह सकते हैं मालगाड़ी का डिब्बा टाइप का था। पुरानी पुस्तकों में आपको मिलेगा कि वो चित्र भी मिलेंगे, बचपन में हम लोग हम लोग पढ़ते थे बचपन में कि एक छोटा सा बॉक्स था, उसके भीतर में स्वामी जी ने सारी रात बिताई। ऐसी बात नहीं है, it was a box car and not box. <laughs> तो ये थोड़ा कम्युनिकेशन गैप हुआ है। तो बॉक्स कार वहाँ पर बोलते हैं मालगाड़ी के डिब्बे के समान, वो वहाँ पर रेल लाइन पर पड़ी हुई थी ऐसे ही। तो देखा वो डिब्बा ऐसे ही पड़ा है, वो मालगाड़ी का डिब्बा, उसमें जाकर के ठंड बहुत लग रही थी, तो वहाँ पर जाकर के उन्होंने रात बिताई। ये बात है। अब रात तो कैसे भी करके बिताई, फिर सुबह उठ करके अभी फिर से खोजना शुरू करो एड्रेस किसको पूछें। तब उनको, ये तो बंगाल के थे तो उनको पानी के साथ तो थोड़ा नाता था, तो उनको लगा पानी की गंध आई कि आसपास में कहीं कोई तालाब है। सचमुच में वहाँ पर लेक मिशिगन बहुत बड़ा तालाब, उसको देखने से ऐसा लगेगा नहीं कि तालाब है, समुद्र, और नीला रंग का, बहुत सुंदर।
मैं देख के आया, इतना सुंदर हुआ, ऐसा लगता है कि मानो बड़ा समुद्र है। तो उसकी गंध उनको आई कि कहीं पानी है, तो उस दिशा में आगे बढ़े। ऐसा करके लेक मिशिगन तक आए। लेक मिशिगन तक आए, फिर वहाँ पर से उन्होंने लेक, लेक शोर ड्राइव, ये एरिया आ गया वहाँ पर। लेक के पास में, जैसे यहाँ पर आपने देखा बम्बई में मेरीन ड्राइव के पास में कौन रहते हैं, सब पैसे वाले, सबसे ज़्यादा कॉस्टली तो वही एरिया रहता है, सब एरिस्टोक्रेटिक पीपल। तो ये लेक शोर ड्राइव जो एरिया था वो भी मोस्ट लग्जरियस एरिया था Chicago का। वहाँ स्वामी जी पहुँच गए। अब वहाँ पर ये जाते हैं, अब उनको क्या पता कि भारत के समान वहाँ नहीं चलता है। एक बार मैं भी फंस गया था अमेरिका में, मुझे मालूम नहीं था, तो मैं अपने ऐसे ही घुस गया किसी के घर के पीछे के चला गया। तो अब स्वामी जी लोगों ने कहा आप तो बड़ा मुश्किल करेंगे, आप भी जेल में जाएंगे, हमको भी मुश्किल करेंगे। ऐसा नहीं करते हैं, आप पहले से अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है और अपॉइंटमेंट लेकर के बाद में आप कॉल बेल दबाइए, फिर वो लोग निकलेंगे और फिर उसके बाद सब बात होगी, तभी आपको अंदर आने देंगे, नहीं तो यहाँ तुरंत आपको प्रोसिक्यूट कर देंगे। किसी भी घर में आप ऐसे घुस जाते, मैं घर के पीछे गया था देखने के लिए कि वहाँ पर से कुछ रास्ता है या नहीं, बहुत मुश्किल में पड़ गया था। पर हालांकि उसका फ़ायदा ये हुआ कि ये बाल्टीमोर में ये बात हुई थी, जिस जगह पर कोई अभी तक नहीं गया था वो जगह पर मैं गया और वहाँ की चाबी भी मिल गई और वो जगह भी देख ली जहाँ Swami Vivekananda रहे थे। बहुत कॉस्टली हो सकता था, अब मुझे तो नियम पता नहीं था, इसलिए मैं पीछे में गया और वहाँ पर किसी से मुलाकात हो गई और उसने कहा कि मेरे पास इसकी चाबी है, और हमने वो जगह देखी जहाँ स्वामी जी रहे थे, जो भी होगा। तो वहाँ पर ये ट्रेसपासर्स का बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है। तो स्वामी जी को ये पता नहीं था, वो तो नॉक करते थे, अब बटला दरवाज़ा खोलता था। अब उनका उस समय तो ड्रेस भी ऐसा था, एक तो विचित्र ड्रेस, ऊपर थक गए थे और भूखे थे, तो ये सब विचित्र ड्रेस करके के बटलर ही उसको सामने ही दरवाज़ा ठोक देता था। फिर वो कोई तो समझ भी नहीं पाता तो क्या बोलते हैं, वो बोलते फूड वगैरह मांग रहे थे। अब कोई रेस्टोरेंट भी वहाँ नहीं मिला उनको, होटल नहीं मिली, वो तो होटल भी पूछ रहे थे कहीं होटल मिल जाए तो होटल भी नहीं मिली। तो उन्होंने फिर इंडियन सिस्टम के समान <laughs> माधुकरी बोले चलो भीख मांगना शुरू करो, भिक्षा मांगो। तो वो भी जहाँ जाते हैं ऊपर से ब-, कोई गाली भी देता था, कोई ऐसा दरवाज़ा ठोक देता था। अब ये सब बहुत एरिस्टोक्रेटिक सब मकान, उसमें जाना भी मुश्किल। उस जगह पर वो जा रहे थे नेचुरली वो तो उनको ऐसा कड़वा अनुभव होना ही था। ऐसा सब जगह उनको इतना अपमान हुआ उनका, और चलते चलते थक भी गए। फिर इतना थक गए कि एक पेड़ था, उस पेड़ के नीचे बैठ गए।
आज तो उसी पेड़ के पास में एक चर्च है। अभी जो चर्च है डियरबॉर्न एवेन्यू, आप जाएंगे तालाब से, वो जो मिशिगन एवेन्यू से आप मिशिगन लेक से थोड़ा सा अंदर अंदर जाएंगे डियरबॉर्न एवेन्यू में, तो लगभग एक किलोमीटर जाने के बाद आपको दाहिनी ओर चर्च मिलेगा। अभी वो उस, उसी जगह पर एक पेड़ है, अभी भी वो पेड़ है, उस पेड़ के नीचे स्वामी जी बैठे थे। तो उस पेड़ का फोटो भी मैं लाया हूँ। तो उस पेड़ के नीचे स्वामी जी बैठे और इतने थक गए थे, भूखे भी थे। तब फिर उन्होंने कहा ठीक है प्रभु, तुम्हारी ऐसी इच्छा है कि मैं यहाँ पर विदेश में आकर के ठंड से भूख से मर जाऊं, तुम्हारी इच्छा पूर्ण हो प्रभु, तुम्हारी इच्छा पूर्ण हो। बस पूर्ण शरणागति लेकर के चुपचाप बैठ गए, बस जो ना होगा, ईश्वर की यदि इच्छा है यहीं पर शरीर चला जाएगा। अभी ये पूर्ण शरणागति का भाव उनमें आया है, प्रभु शरणागतो हम, तुम्हारी इच्छा पूर्ण हो। ये उनके मन में ये विचार आया कि सामने से अक्रॉस द स्ट्रीट, ये रोड है बीच में, इस तरफ पेड़ है, उसके बीच स्ट्रीट जो रोड के उस तरफ में एक मकान में से दूसरे मजले से खिड़की खुली और एक महिला ने देखा यहाँ पर कोई इंडियन सन्यासी के समान ऐसा विचित्र ड्रेस में बैठा हुआ है पेड़ में, पेड़ के नीचे। वो उतर के नीचे आई, आकर के रोड क्रॉस करके उनको पूछा, are you a delegate to the Parliament of Religions? आप पार्लियामेंट रिलीजन के क्या डेलीगेट है? क्योंकि उनको पता था विभिन्न देशों से बहुत सारे लोग आएंगे, ये भी विदेशी है, अमेरिकन तो दिखता ही नहीं है हो और इंडियन के समान लग रहा है और ड्रेस भी विचित्र है, तो शायद वो पार्लियामेंट रिलीजन का आया होगा। तो स्वामी जी ने कहा मैं उसी के लिए आया हूँ। फिर उनको बताया कि इस प्रकार से मैं एड्रेस भूल गया हूँ, मेरे को प्रोफेसर राइट ने इंट्रोडक्शन तो दिया है। तो उनका आप चिंता मत करो, मैं जानती हूँ वो वहाँ पर जगह कहाँ है, मैं आपको खुद को पहुँचा दूंगी, आइए करके घर में ले गई। और इनके हस्बैंड भी थे, चार उनकी दो पुत्रियाँ दो भांजियाँ थी, वो सब थे। और फिर उन्होंने तुरंत उनको नहला धोरा कर न, नहला धोना की व्यवस्था करी, उनको भोजन दिया, फिर साथ में लेकर के वहाँ पार्लियामेंट रीजन में ले गई। वहाँ पर उनका प्रोफेसर राइट का लेटर आने के बाद तो कोई सवाल ही नहीं है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर लिख रहे हैं, he here is a man who is more learned than all our professors put together. फिर क्या बात थी। तो रजिस्ट्रेशन हो गया स्पीकर के रूप से। Last, he was the last to be registered as a speaker. Date डेढ़ साल पहले स्पीकर का रजिस्ट्रेशन बंद हो गया था, पर क्योंकि प्रोफेसर राइट ने लिखा था उनका रजिस्ट्रेशन हो गया। टेंथ ऑफ सितंबर को रजिस्ट्रेशन हुआ।
और बाद में फिर एकोमोडेशन चेयरमैन से भी मिले, उन्होंने भी उनके रहने की एक जगह व्यवस्था कर दी दस तारीख को, तो हो गया। अब ग्यारह तारीख को, ग्यारह सितंबर को सुबह दस बजे दस घंटा बजा और वहाँ Art Institute of Chicago, Chicago में आप जाएंगे तो वो Art Institute of Chicago अभी भी है, बिल्डिंग वही है पर भीतर का सब बदल गया है। भीतर में एक बहुत बड़ा कोलंबस हॉल था, दूसरा पास में वॉशिंगटन हॉल था। कोलंबस हॉल की कैपेसिटी चार हज़ार की थी, पास में वॉशिंगटन हॉल की कैपेसिटी तीन हज़ार थी। और दोनों जगह क्योंकि जब यहाँ पर जो ओवरफ्लो होता था वो लोग ज़्यादा हो जाते थे, उनको फिर वॉशिंगटन हॉल में बैठा कर बैठाया करते थे और फिर उसी प्रोग्राम को यहाँ रिपीट किया करते थे। उस समय ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग वगैरह का सवाल ही नहीं था, माइक ही नहीं था, माइक भी नहीं था, जो बोलना है उतने लोगों में बोलना है, माइक भी नहीं था, लाउडस्पीकर भी नहीं था, और न तो ये वीडियो कॉन्फ्रेंस नहीं थी, तो इसलिए दो जगह सब लोगों को रिपीट करना पड़ता सेम प्रोग्राम। ये Art Institute of Chicago में इस प्रकार से लगभग सात हज़ार डेलीगेट आए थे, विभिन्न धर्मों के प्रतिनिधि टॉप मोस्ट पूरे विश्व से आए थे, पूरे विश्व से। भारत से भी कुछ लोग गए थे, प्रताप चंद्र मजुमदार ब्राह्मण समाज के प्रतिनिधि के रूप में, नागरकर गए थे हिंदू समाज के उस तरह बम्बई से, वीरचंद गांधी जैन धर्म की ओर से गए थे। हालांकि इनविटेशन दिया गया था आत्मानंद जी को, पर आत्मानंद जी को बोला इन्होंने कि नहीं, समुद्र यात्रा करना निषिद्ध है, और इसलिए फिर उन्होंने अपने रिप्रेजेंटेटिव के रूप में वीरचंद गांधी को भेजा। और वीरचंद गांधी भी जब वापस गए तो उनको जाति से च्युत किया गया, जैसे महात्मा गांधी को च्युत किया गया था। फिर उसके बाद में फिर शुद्धिकरण हुआ, उसके बाद में फिर उसको वापस उनको लिया था। ये सब बड़ी अलग बातें हैं, जाने दीजिए। तो जो भी होगा, ये फिर ग्यारह सितंबर को ये दस घंटा बजा, सभी विभिन्न धर्मों के जो मेजर धर्म है, major religions of the world, दस मुख्य धर्मों के सम्मान में दस घंटे बजे। और फिर कार्डिनल गिबन्स ये चेयर में बैठे और Swami Vivekananda का सीरियल नंबर था थर्टी वन, इकतीस नंबर था। और वहाँ पर इस प्रकार से आ, पहले तो welcome किया गया, उसके बाद में सब लोग welcome का रिप्लाई सबको देने की बात नहीं थी। स्पीकर तो बहुत सारे डेढ़ सौ दो सौ स्पीकर बैठे थे, बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म था, इधर मिनिमम चार हज़ार लोग बैठे थे और बहुत भीड़ थी। और ये ऐसी घटना पहले हुई नहीं, विश्व में कभी नहीं हुई है। विश्व में सबसे पहली विश्व धर्म परिषद, जहाँ की विभिन्न धर्मों के प्रतिनिधि अपने अपने ड्रेस में अलग-अलग देश के, जापान, चाइना, इंडिया, कितने सारे देशों के, कितने सारे धर्मों के प्रतिनिधि वहाँ स्पीकर के हिसाब से बैठे हैं, यहाँ पर डेलीगेट्स के रूप में भी बैठे थे। तो ये एक अद्भुत घटना थी। और ये तो कोलंबस के ने 400 साल पहले जो अमेरिका की खोज की उसके भाग के रूप में था। कोलंबियस कोलंबियन एक्सपोजिशन जो था, बहुत बड़ा मेला लगा था, बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल फेयर लगा था, इंडस्ट्रियल एग्जीबिशन लगा था, बहुत सारे कार्यक्रम हुए थे, सैकड़ों। उसके एक भाग के रूप में ये Parliament of Religions थी। तो पूरे Chicago में से वन फोर्थ Chicago का शहर इस प्रकार से विभिन्न एग्जीबिशन ये सब में बहुत बड़ा एरिया उन्होंने ले लिया था, सब चाल काम चल रही थी। Swami Vivekananda बोले कि आपको एग्जीबिशन ऊपर ऊपर से देखना हो अभी तो 10 दिन लगेगा, इतना बड़ा वो एग्जीबिशन का ग्राउंड था इंडस्ट्रियल फेयर का, और दूसरे एग्जीबिशन सब का, आर्ट एग्जीबिशन ये सभी जो भी होगा। तभी ये इस प्रकार से एक के बाद एक, बाद में पहले welcome के बाद सबको सेलेक्टेड <clears throat> major religion के उन लोगों को 5-5 मिनट दिया गया था अपने अपने प्रति ये welcome address का रिप्लाई देना, reply to the welcome address, जो welcome उनको दिया गया था। जो चेयरमैन थे रेवरेंड जॉन हेनरी बैरोज, ये पूरी जनरल कमेटी के चेयरमैन थे, इन्होंने ये welcome address दिया। और ऐसे चार्ल्स बोनी नाम के जो एडवोकेट थे, उनके मन में विचार आया था कि क्यों ना Parliament Religions, जब इतने सारे कार्यक्रम हो क्यों ना Parliament Religions किया गया, किया जाए, Parliament Religions का आयोजन किया जाए। फिर उन्होंने ये जॉन हेनरी बैरोज की बात की और इन लोगों ने मिल करके फिर धीरे धीरे आयोजन किया। एक साल तक वो चल रहा था। प्रिपरेशन एटीन, 1891 से शुरू हो गया था, 1891 से प्रिपरेशन शुरू हो गए थे। और ये 1893 सितंबर में, 11 सितंबर को, 11 September, ये भी 9/11 ही था। बाद में तो 9/11 दूसरा हुआ, ये जहाँ पर कि वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का जो ट्विन टावर वो नष्ट हो गए, आपको मालूम है 3,500 लोग मर गए, कितने इंजर्ड हुए। पर ये 108, इसके 108 साल पहले, उस 9/11 के आठ, 108 साल पहले वही 9/11 को 11 September को 1893 में Swami Vivekananda जी ने चेतावनी दे दी थी अपने प्रवचन में, यदि हम धर्मांधता को विदा नहीं करेंगे तो बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। तो ये सुबह से लेकर प्रवचन शुरू हुए। फिर Swami Vivekananda को इन्होंने कहा, चेयरमैन ने, जॉन हेनरी बैरोज ने, कि आप उत्तर दीजिए। अब यहाँ स्वामी जी की हालत बहुत ही ख़राब है। <laughs> वो अपने पत्र में लिखते हैं अपने आला सिंगा पेरुमल को कि मैंने देखा एक के बाद ये लोग जो प्रवचन कर रहे हैं, इतना सुंदर प्रवचन ये प्र-, प्रताप चंद्र मजूमदार ने किया, चक्रवर्ती वो भी बम्बई से आया था, वो इस यहाँ से, अ, थियोसॉफिकल सोसाइटी का था, उसने और भी अच्छा प्रवचन दिया। और इन लोग सब लिख करके लाए थे और मैं मूर्ख था, मैंने कुछ लिखा ही नहीं था। और मेरे को ये भी इतना भी मैंने नहीं सोचा था कि इतना बड़ा गैदरिंग होगा, ये भी मैंने कल्पना नहीं की थी। और ये इतनी बड़ी गैदरिंग, और ये गैदरिंग मतलब इट इज़ नॉट नंबर, ये सब एक एक से एक एक बढ़ करके highly intellectual, they are professors, they are highly religious leaders, अपने अपने क्षेत्र के लीडर्स, अपने अपने क्षेत्र के बड़े बड़े प्रोफेसर्स, ये सब intelligentsia and the best of the best of the world, ये सब सात हजार लोग वहाँ हैं, चार हजार लोग हैं। तो स्वामी जी तो एकदम नर्वस हो गए, ऐसा खुद बोलते हैं। फिर उसके बाद में उन्होंने कहा नहीं अभी नहीं, फिर बाद में, वो तैयारी नहीं थे ना, तो उन्होंने कुछ लिख के रखा था, अब क्या करें। फिर दो तीन बार ऐसा किया, मॉर्निंग सेशन चला गया। फिर आफ्टरनून सेशन में फिर से इन्होंने कहा, चेयरमैन ने, अब तो बोलिए। फिर उनको सबको डाउट लगा कि ये बोलेगा नहीं <laughs> कि वो इतना जब नर्वस है तो कैसे बोलेगा। तो फिर आप बाद में जब बोला कि ये लास्ट चांस है, आपको बोलना हो तो बोलिए और नहीं तो छोड़िए, तब फिर वो उठे, माँ सरस-, माँ सरस्वती का स्मरण किया, गुरुदेव श्री रामकृष्ण देव का स्मरण किया और केवल इतना ही बोले, sisters and brothers of America, बस। और ये सब जितने हजारों लोग सब खड़े हो गए और ताली बजाने लग गए, ताली बजाने लग गए। स्वामी जी को लगा कुछ गलती हुई क्या है, और फिर बाद में बीच में बोलने का प्रयत्न करते पर बोलेंगे कैसे, इतना आवाज़ होने लग गया, सब लोग जोर जोर से ताली बजा रहे, ताली बजा रहे, ताली बजा रहे। दो मिनट तक मिनिमम ताली बजी। आप सोचिए दो मिनट किसको बोलते हैं। यहाँ पर ये विवेकानंद हॉल में अभी ये विवेक हॉल है, Vivekananda institute of value education culture, ये Vivekananda institute of value education culture का हॉल है, ये इंस्टीट्यूट है जहाँ पर वैल्यू एजुकेशन का काम होता है, इसका ये हॉल है जिस जहाँ से मैं अभी बोल रहा हूँ। इसी हॉल में हम लोगों ने दो साल पहले ग्यारह सितंबर को, जबकि Swami Vivekananda की Chicago धर्मसभा की एक सौ पच्चीसवीं जयंती थी, तब हमने युवा सम्मेलन का आयोजन किया था। और तब मैंने कहा था युवकों को कि तुम लोग भूल जाओ कि आज 11 सितंबर 2018 है, ये समझो ये 11 सितंबर 1893 है। भूल जाओ कि तुम विवेक हॉल में हो Rajkot में, तुम ये सोचो कि ये Art Institute का हॉल है Chicago का, और Swami Vivekananda यहाँ खड़े हैं और वो बोल रहे हैं sisters and brothers of America, अभी तुम लोग खड़े हो जाओ और तालियाँ बजाओ। सब लोग खड़े हो गए, ताली बजाने लगे। ताली बजाते मैं बोला दो मिनट तक बजाना है, दो मिनट पूरा नहीं कर पाए, पहले ही बैठ गए। दो मिनट हुए नहीं थे कंप्लीट। तो आप समझ जाइए दो मिनट किसको बोलते हैं। हम लोग बजाते दस पंद्रह सेकंड ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा तीस सेकंड, दो मिनट। और जॉन हेनरी बेरोज ने जो उन्होंने एडिटर भी थे, जो चेयरमैन थे, उन्होंने पुस्तक लिखी the Parliament of World Religion के ऊपर दो बड़े ग्रंथ लिखे हैं। उसमें क्या लिखते हैं, when Vivekananda stood up and and addressed the gathering as sisters and brothers of America, there was an applause that lasted for a few minutes, not two minutes, few minutes. वो तो फ्यू मिनट्स की बात करते हैं, जो भी होगा मिनिमम दो मिनट तक भी ऐसा हुआ। उसके बाद में जब आवाज़ शांत हुआ तब Swami Vivekananda ने अपना अत्यंत संक्षिप्त, क्योंकि दो मिनट तो चला गया, अभी तीन मिनट बचा, ये तीन मिनट में उन्होंने जो भाषण दिया पूरे पाँच सौ शब्द भी नहीं थे, 472 वर्ड्स, 472 शब्दों में अपना व्यक्ति जो भाषण दिया संक्षिप्त। Now today it is considered one of the best speeches in the whole world, in the history of the world. सारे विश्व के इतिहास में ये सर्वश्रेष्ठ प्रवचनों में से एक गिना जाता है। जब भी hundred speeches of the world कोई पुस्तक निकलती है, कोई लिस्ट बनता है, तो उसमें ये स्पीच रहती है। Hundred great speeches of India में भी ये स्पीच रहती है स्वामी जी की, इतनी फेमस स्पीच। केवल तीन मिनट की स्पीच, 472 वर्ड्स। क्या कहा स्वामी जी ने? स्वामी जी ने यही कहा, पहली number, we do not believe in toleration, we believe in acceptance. हम भारतवर्ष में केवल सहन करने की बात नहीं करते हैं, we believe in universal acceptance. और फिर उन्होंने भगवत गीता का श्लोक सुनाया कि सभी जितने फॉलोअर्स हैं सब एक ही सत्य की तरफ आ रहे हैं। ये यथा माम प्रपद्यन्ते तास्तथैव भजाम्यहं मम वर्त्मानुवर्तन्ते मनुष्या पार्थ सर्वशः। और फिर महिम्न स्तोत्र का, महिम्न स्तोत्र का श्लोक उन्होंने श्लोक किया कि जैसे सभी नदियाँ एक ओर आकर के मिलती हैं, उसी प्रकार से सभी धर्म विभिन्न धर्मों जो, जो हैं वो एक ही सत्य की तरफ जा रहे हैं। ये उन्होंने यूनिवर्सल रिलीजन की बात कही। और फिर उन्होंने कहा, sectarianism, bigotry and horrible dissent and fanaticism have long possessed this beautiful earth, have drenched it often and often with blood, and destroyed civilization and sent whole nations to despair.
Had it not been for these horrible demons, our society, human society would have been far more advanced than it is now. But the time is come, and I fervently pray that the bell that tolled this morning in the honor of this convention may be the death knell of all sorts of fanaticism, of all sorts of dogmatism, of all sorts of persecution, whether with the sword or whether with the pen, in the name of religion, and of all uncharitable feelings between the men wending their way to the same goal. ये स्वामी जी ने कहा कि ये धर्मांधता, सांप्रदायिकता ने इस विश्व के खून की नदियाँ उसके कारण बही है। ये धर्म में जो सांप्रदायिकता है, जो अंधविश अंध, जो सांप्रदायिकता की भावनाओं के कारण और धर्म जनूनता के कारण, फैनेटिज्म, उसके कारण खून की नदियाँ बही है। धर्म को तो जोड़ने का काम करना चाहिए, उसने तोड़ने का काम किया है। बट मैं ऐसी आशा करता हूँ कि आज जो घंटा घंटा बजा इस कन्वेंशन के प्रारंभ में, वो सभी प्रकार की सांप्रदायिकता का, सभी प्रकार के धर्म पर के नाम पर जो अत्याचारों का मृत्युनाद सिद्ध हो। Let it be the death knell of all sorts of fanaticism, of all sorts of persecution, whether with the sword or with the pen. Pen से या तलवार से जो भी अभी परसिक्यूशन हो रहा है धर्म के नाम से, वो सब का अंत हो जाएगा, ऐसी मैं आशा करता हूँ। और ये जो विभिन्न धर्मों के जो धर्म एक ही तरफ जाते हैं, उन सब के बीच की जितनी दुर्-, दुर्भावना उनका नाश होगा। इस प्रकार से जो भाषण किया, आज वो सर्वश्रेष्ठ भाषण गिना जाता है। अभी आप Chicago में जाइए, Art Institute, अभी तो उसको रिफॉर्म किया गया, बहुत बड़ी आर्ट गैलरी वहाँ आ गई है, तो वो अभी वो कोलंबस हॉल नहीं है और न वॉशिंगटन हॉल है, वो तोड़ करके अभी फुलरटन हॉल जो है वो छोटा हॉल है, पर है उसी जगह पर। उसी जगह पर बचपन से मेरी बहुत इच्छा थी कि उसी हॉल में जाऊंगा, तो वो हॉल तो मिला नहीं, पर ठीक उसी जगह पर फुलरटन हॉल है, वहाँ पर जाने का मौका मिला और वहाँ पर जाकर के रोमांच हुआ कि इसी जगह पर स्वामी जी ने खड़े होकर के ये भाषण दिया होगा और कैसा वो दृश्य होगा जब ये सब सारे हजारों लोग खड़े होकर के ताली बजा रहे थे, कैसा दृश्य होगा, ये सोच रहा था। और आपको जानकर के आश्चर्य होगा, वहाँ पर एक कॉपर प्लेट है लगाई गई है उसी Art Institute Chicago में, कि यहाँ पर इसी जगह पर Swami Vivekananda ने अपना ऐतिहासिक भाषण दिया था अठारह सौ तिरानवे में 11 September को Parliament of World Religions में। इतने सारे लोग, कितने देश के कितने धर्मगुरु आए थे, किसी का नाम नहीं है, केवल Swami Vivekananda का नाम है। और ये Art Institute के सामने जो रोड है उसको रोड का नाम दिया है Vivekananda वे। तो आज ये 125 साल बाद ये Swami Vivekananda का जो भाषण है वो और भी अधिक रेलिवेंट हो रहा है।
तो जैसे मैंने कहा सौ साल तक बाद में कुछ हुआ नहीं। फिर 1993 को उन्नीस सौ तिरानवे में फिर दूसरी पार्लियामेंट ऑफ वर्ल्ड रिलीजन हुई, तब कहा गया कि सब होना चाहिए हर पाँच साल में अलग अलग देश में। तो seventh parliament of world religion, उसी कमेटी को रिफॉर्म किया गया था। The seventh parliament of world religion ये कही गई थी Torronto में एक से सात November. और आपको जानकर आश्चर्य होगा, उसमें 120 देशों के 200 विविध संप्रदायों के दस हजार डेलीगेट आए थे और सभी में कहीं ना कहीं Swami Vivekananda का जिक्र किया। और इसके इनॉग्रल सेशन में और कंक्लूडिंग सेशन में Swami Vivekananda के इनॉग्रल एड्रेस और कंक्लूडिंग एड्रेस का वहाँ पर पाठ किया गया और सभी ने Swami Vivekananda के कंट्रीब्यूशन को जाना, इसको माना और उसको स्वीकार किया। ये आज की बात है। तो धीरे धीरे ये सांप्रदायिकता कम हो रही है, पर भी बहुत काम बाकी है। पर इतना हुआ है Swami Vivekananda के उस तरफ जो उन्होंने काम शुरू किया वो धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है। इतना तो हुआ कि 120 देश के 200 सब विविध संप्रदाय के 10,000 लोग आकर के कैसे हम लोग भाईचारा बड़े यूनिवर्सल ब्रदरहुड की बातें कर, ये भी अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो इस प्रकार से Swami Vivekananda का संदेश धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है। उन्होंने जो काम बहुत डिफिकल्टीज थे, उन्होंने वहाँ पहुँचे थे Chicago में, पर ये दिव्य योजना के फलस्वरूप वहाँ गए थे और इसके कारण ये दिव्य योजना के फलस्वरूप ही उनको यह सक्सेस मिली और आज भी यह काम उनका जारी है। बाकी की बातें कल करेंगे, आज यहीं समाप्त।